Hello friends, welcome to my tet classes. Friends, आज हम पढ़ेंगे पृथ्वी और हमारा जीवन, जो Class - 6 की बुक है। और इस बुक में आज हमारा लास्ट टॉपिक होगा। देखिए हम क्या क्या पढ़ रहे हैं, इसको एक बार विषय सूची के थ्रू जान लेते हैं। अभी तक जो हम पढ़ रहे थे जिसमें भारत की स्थिति को हमने देखा था, भारत का धरातल, भारत की जलवायु, और आज जो हम पढ़ने वाले हैं यानी कि 10वां टॉपिक है वो भारत में वनस्पति और पशुओं के बारे में थोड़ी सी जानकारी इसको देखेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं अपनी वीडियो। देखिए ये इसका लास्ट टॉपिक है और दिया है भारत, और भारत के अंतर्गत हम देखें भारत की वनस्पति और वन्य जीव। आइए स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, आपने आसपास तो अपने बहुत सारे वृक्षों को देखा होगा। वो वृक्ष भी कई तरह के होते हैं, जिनमें कुछ होते हैं पेड़, कुछ होते हैं झाड़ियां और कुछ होती हैं घास। और घासों पे चलना फिरना किसको अच्छा नहीं है, तो सबको अच्छा लगता है। यही चीज यहाँ पे बच्चों को समझाई जा रही है। और कहा ये बॉक्स में देखिए कहा जा रहा है कि जो वनस्पति मानव की सहायता के बिना उगती और बढ़ती है उन्हें प्राकृतिक वनस्पति कहते हैं। हम अपने सहाय के, अपने से भी हम बहुत सारे पौधों को उगाते हैं, बट जो स्वयं ही अपनी क्षमता से उगे वो वनस्पति आपकी प्राकृतिक वनस्पति कहलाती है। और यहाँ दिया है कि भारत की जो वनस्पति है उसे कितनी कैटेगरी में बांटा गया है, ये आपको दिखाया जा रहा है। आप जानते हैं कि भारत में जलवायु की विविधता है, मिट्टी की विविधता है, इस कारण से जायज सी बात है कि वनस्पतियों की विविधता देखने को मिलेगी। तो यहाँ पे देखिए बताया गया है कि जो भारत की वनस्पति है उसे मुख्य रूप से 5 भागों में बांटा गया है। कौन कौन से है वो वनस्पति? तो पहला है उष्ण कटिबंधीय वर्षावन। उष्ण मीन्स होता है गर्म, गर्म क्षेत्र वाले में जो वर्षावन है उन क्षेत्रों को देखेंगे। फिर है उष्ण कटिबंधीय पतझड़ वन, यानी कि उष्ण गर्म वाले क्षेत्रों में ही जो पतझड़ वाले वन है वो है। तीसरी वैरायटी है उष्ण कटिबंधीय मरुस्थलीय झाड़ियां, जो उष्ण कटि यानी गर्म क्षेत्रों में ही जो झाड़ियां होती हैं, मरुस्थल में जो पैदा घास फूस होती हैं उनके लिए पढ़ेंगे। चौथा है पर्वतीय वन, जो हमारा हिमालय वाला तराई क्षेत्र आता है, जो ऐसे ऊंचे ऊंचे पर्वत है वैसे वाले क्षेत्रों में जो वन है उनको देखेंगे। और पांचवा है ज्वारीय या दलदलीय वन, ऐसे वनों को जो वहां पे ज्वार की अधिकता होती है और दलदल है, ऐसे दलदल में जिस तरह के वन उगते हैं हम उनको देखेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं। पहला पहला हमारा है उष्ण कटिबंधीय वर्षा वन। देखिए उष्ण है, जहाँ पे बहुत ज्यादा गर्मी होती है वहां पे वर्षा भी अधिक होती है। आपने भूमध्य रेखीय क्षेत्र के हिसाब से ये चीज पढ़ा होगा। तो आपने देखा है कि लगातार बहुत ज्यादा गर्मी होने के बाद दोपहर के बाद वर्षा होती है, तो वहां पे कितनी वर्षा होती है, तो ये दिया है कि ये वन अधिकतम 200 सेंटीमीटर से अधिक वर्षा वाले क्षेत्रों में पाए जाते हैं और ये मुख्यतः पश्चिमी घाट तथा देश के उत्तर पूर्वी भाग में मिलते हैं। और ये वन इतने घने होते हैं कि इनमें जो प्रकाश आप देख रहे हैं कि यहाँ पे घनापन जो दिखाया जाए, प्रकाश यहाँ तक यानी कि जमीन तक नहीं पहुंच पाता। और इन वनों के जो वृक्ष हैं वो अलग अलग समय पर अपनी पत्तियां गिराते हैं। आप जिस क्षेत्र में होंगे आपने देखा होगा कि सारे पेड़ एक साथ पत्तियां गिराते हैं, लेकिन इन वनों की खासियत है कि सारे पेड़ एक साथ पत्तियां नहीं गिराते, वरन इनके पत्ते गिराने का जो समय होता है वो बहुत अलग अलग होता है, जिसके कारण ये वन सदैव हरे भरे दिखाई देते हैं और इस कारण से इन्हें सदाबहार वन के नाम से भी जाना जाता है। और इन वनों में जो मुख्य वृक्ष पाए जाते हैं वो महोगनी है, एबोनी, रबड़, रोजवुड आदि ये वृक्ष पाए जाते हैं। अब आपका दूसरा जो आता है उष्ण कटिबंधीय पतझड़ वन। पतझड़ अभी जो आपका था सदाबहार वन 200 सेंटीमीटर के वर्षा में होता है और यह जो आपका पतझड़ वन है ये 100 सेंटी यानी कि 200 सेंटीमीटर से 100 सेंटीमीटर में जो मध्य में वर्षा होती है उन क्षेत्रों में पाए जाते हैं। कौन कौन से वो क्षेत्र हैं? तो हिमालय की शिवालिक श्रेणी से लेकर पश्चिमी घाट की पूर्वी ढलानों तक फैले हैं। ये वन कम घने होते हैं और ग्रीष्म ऋतु के एक निश्चित समय में ये सारी पत्तियां अपने एक साथ गिरा जाते हैं। यहाँ तक कि ये इस हद तक अपनी पत्तियों को गिरा देते हैं कि इनको देखकर ये फील होता है कि पेड़ सूख तो नहीं गया है। पत्तियां एक साथ गिराने की वजह से इन्हें मानसूनी वन के नाम से भी जाना जाता है। इन वनों में कौन कौन से वृक्ष हैं? तो आपके सागौन, साल, आबनूस, पीपल, नीम, चंदन, शीशम, सहतूत आदि के वृक्ष मुख्य रूप से पाए जाते हैं। अगला देखिए क्या दिया है। अगला है उष्ण कटिबंधीय मरुस्थलीय वन। मरुस्थल में आप जानते हैं कि पानी की कमी होती है तो वहां पे 50 सेंटीमीटर से, बहुत सी बुकों में आपको 50 सेंटीमीटर मिलेगा, बहुत सी बुकों में ऐसे सेंटीमीटर मिलेगा। तो 80 सेंटीमीटर से भी जहां कम वर्षा होती है वहां पे आपको इस तरह के पौधे मिलते हैं। इस तरह के पौधे में कौन कौन से, पहले क्षेत्र देखिए कौन कौन सा है। तो आपका राजस्थान, गुजरात, हरियाणा, पंजाब तथा दक्षिण पठार के शुष्क भागों में इस तरह के वन आपको मिलते हैं। और इस तरह के वनों में खासियत क्या है कि इनकी पत्तियां बहुत छोटी होती है और ज्यादातर पत्तियां कांटों में कन्वर्ट हो जाती है। और वृक्ष कौन कौन से हैं इसमें, तो देखिए इनके जो वृक्ष पाए जाते हैं वो कीकर, खैर, बबूल, खजूर, कैक्टस आदि है। और इनकी ऊंचाई भी ज्यादा नहीं होती वरन छोटी होती है, बल्कि इनकी जड़ें बहुत गहराई तक गई होती है पानी की तलाश में। तो ये आपके होते हैं मरुस्थलीय वन। पर्वतीय वन देखिए कौन से, ये वन पर्वतीय क्षेत्रों में पाए जाते हैं। इन वनों को पर्वतीय जो पर्वत की ऊंचाई है उसके हिसाब से इनकी पेड़ों के ऊंचाई भी प्रभावित होती है। और कहा जाए यह उष्ण कटिबंधीय वर्ष वनों से लेकर उपोष्ण। अब देखिए यहाँ तो आपने पढ़ा कि उष्ण कटिबंधीय, अब यहाँ पे आ गया उपोष्ण। उपोष्ण उष्ण मीन्स होता है गर्म, उपोष्ण मीन्स होता है कि थोड़ा ठंडा, यानी कि इस गर्म से, मान लीजिए गर्म है तो इस गर्म से थोड़ा ठंडा और ठंडे से थोड़ा गर्म, यानी कि मध्य का एरिया जो है वो आपका उपोष्ण में आता है। तो उपोष्ण कटिबंधीय सदाबहार शंकुआकार जो पर्वतीय वन है वो भी यहाँ आपको मिलेंगे, क्योंकि ज्यादा ऊंचाई पर जाते हैं तो ज्यादा ठंडी और नीचे आते हैं तो गर्म, तो ऐसी कंडीशन में जो बीच का एरिया पड़ता है वो उपोष्ण में आ जाता है। तो वहां पे उपोष्ण वन भी आपको मिलेंगे। दिया है कि ऊंचाई के और समुद्र तट से जो इनकी ऊंचाई है तो पंद्रह सौ से पच्चीस सौ मीटर की ऊंचाई के बीच में इस तरह के पेड़ आपको मिलेंगे। और इन वनों में कौन कौन से वृक्ष आपको मिलेंगे, तो चीड़, चेस्टन, ओक, देवदार, मैग्लोनिया, ये वन आपको पर्वतीय वनों के अंतर्गत मिलेंगे। अब आपका आता है ज्वारीय या दलदलीय वन। ये वन देखिए कहाँ मिलेंगे, प्रश्न आपका ज्यादातर इसी वाले वन से आता है। देखिए इस प्रकार के जो वन है डेल्टा प्रदेशों समुद्र के ज्वार वाले भागों में आता है। जैसे आप इस चित्र में देख सकते हैं ये आपका जो क्षेत्र है इस तरह के वन आपको मिलेंगे। और जो गंगा गंगा जमुना का वो आपका है डेल्टा वाला क्षेत्र, वहां पे आपको इस तरह के वन मिलेंगे और इसी कारण से इसको डेल्टाई वन के नाम से भी जाना जाता है।
तो देखिए ये वृक्ष खारे पानी में भी रह सकते हैं क्योंकि डेल्टा वाले क्षेत्र में खारा पानी होता है। इनका विस्तृत क्षेत्र गंगा नदी का डेल्टा है, सबसे ज्यादा गंगा नदी के डेल्टा में ही पाए जाते हैं। ये मुख्यतः पश्चिम बंगाल, अंडमान तथा निकोबार द्वीप समूह में पाए जाते हैं और यहाँ विशेष रूप से सुंदरी नामक एक वृक्ष है, वही वृक्ष पाया जाता है इन डेल्टाओं में, वनों में, जिसके कारण इन वनों को सुंदरी वन के नाम से जाना जाता है। और इसका जो दूसरा नाम है वो मैंग्रोव वन है। प्रश्न मैंग्रोव वन से उठाकर पूछा जाए कि मैंग्रोव वन कौन कौन से वन है, ये कहाँ पाए जाते हैं, तो ये आपको दिखाना होगा। मैंग्रोव वन में सुंदरी नामक वृक्ष पाए जाते हैं और ये आपके गंगा नदी के डेल्टा में ज्यादा रूप से पाए जाते हैं। फिर यहाँ पे चित्र के माध्यम से समझाया जा रहा है बच्चों को। फिर देखिए वनों से लाभ, वनों के क्या लाभ हैं ये आप जानते हैं, आपको बताने की जरूरत नहीं है हमें। फिर चित्रों के माध्यम से वही कुछ चीजें समझाई जा रही, थोड़ा सा बॉक्स में इसे देख लेते हैं। दिया है पेड़ों की कटाई रोकने चाहिए तथा साथ ही पेड़ लगाने चाहिए जिससे वृक्ष को हरा भरा रखा जा सके। ऐसा करने से हम सभी स्वस्थ रह सकेंगे। फिर वही लाभ के बारे में बताया जाए कि उद्योग चलाने हेतु कच्चा माल हमको यहाँ से प्राप्त होता है। वायु क्या है, आपको जो पेड़ है वायु को शीतल, मिट्टी को नम रखाए रखती है। वर्षा करने में वृक्ष सहायक होते हैं, बाढ़ को भी रोकते हैं। मैंग्रोव वन समुद्र तटों को रखने में जो मैंग्रोव वन है आपके समुद्री किनारों पर पाया जाता है। ऐसी कंडीशन में क्या होता है, वो जो तटों का कटाव है मैंग्रोव वन उन्हें रोकता है। मैंग्रोव वन सुनामी जैसे आपदाओं को भी रोकता है, क्योंकि वे वन जब सुनामी आती है तो एक झोंक जो उनका प्रभाव होता है वो स्वयं सहन कर लेते हैं। फिर आगे दिया है वन्य जीव। आपने देखा कि जिस तरह से विविधता जलवायु की है, वनों की है, इसी कारण से पशुओं की भी विविधता है। और जो पशुओं को हम पालते हैं वो पशु पालतू कहलाते हैं, वरन इनके अलावा कुछ ऐसे पशु होते हैं जिन्हें हम नहीं पालते, वो जंगलों में रहते हैं। तो इन जंगलों में रहने वाले जीवों को वन्य जीव के नाम से जाना जाता है। लेकिन लगातार जो पेड़ों की कटाई हो रही है इसकी वजह से बहुत सारे जीव समाप्त होते जा रहे हैं, कम होते जा रहे हैं। यहाँ पे आप पशुओं में देखें तो बाघ, सफेद हाथी, काला हिरण, ये बहुत समाप्ति के कगार पे आ चुके हैं। और पक्षियों में देखें तो गिद्ध, गौरैया, सारस, कौवा आदि संख्या, इनकी भी संख्या लगातार में कमी होती जा रही है। तो इनके संरक्षण को लेकर कुछ पॉइंट्स बताए गए हैं। तो देखिए यहाँ पे दिया गया है कि वन जीवों की सुरक्षा के लिए सरकार द्वारा प्रयास किए जा रहे हैं। सरकार द्वारा राष्ट्रीय उद्यानों, अभ्यारण्यों एवं पक्षी विहारों की स्थापना की गई है। बहुत ज्यादा नहीं, सिर्फ एक एक पॉइंट है। दिया है राष्ट्रीय उद्यान क्या है, वह क्षेत्र जहां शिकार और चराई पूर्णतः बंद है, वो आपका राष्ट्रीय उद्यान होते हैं। अभ्यारण्य वह क्षेत्र जहां अनुमति के आधार पर नियंत्रित चराई की जा सकती है, वो आपके अभ्यारण्य होते हैं। और पक्षी विहार क्या है, वह स्थान जहां पक्षी स्वतंत्र रूप से अपने भोज पदार्थों को प्राप्त कर लेते हैं, वो आपके पक्षी विहार होते हैं। अब फ्रेंड्स रही बात कि राष्ट्रीय उद्यान, अभ्यारण्य, पक्षी विहार से रिलेटेड अभी टॉपिक नहीं है, तो मैं आपको एक दो दिन में ये पॉइंट दे दूंगी, आपके लिए बहुत अच्छा टॉपिक रहेगा ये। फिर देखिए दिया है कि प्रत्येक वर्ष बॉक्स वाला देखिए, प्रत्येक वर्ष अक्टूबर माह का पहला सप्ताह वन्य जीव सप्ताह के रूप में मनाया जाता है। और दूसरा जो बॉक्स दिया है, बाघ हमारा राष्ट्रीय पशु और मोर हमारा राष्ट्रीय पक्षी, तो कोई खास बात नहीं है, आप जानते हैं। शाकाहारी कौन है जानते हैं, गाय भैंस बकरी जो वनस्पतियों को खाकर अपना जीवन बिताते हैं। मांसाहारी क्या है, जो इन पशुओं को खाकर अपना जीवन व्यतीत करते हैं, वो आपके मांसाहारी कहलाते हैं। और ये बॉक्स में थोड़ा सा और पॉइंट है, भारत को मसालों का घर कहा जाता है। विश्व के फलों के उत्पादन में भारत का दसवां स्थान है और प्रत्येक वर्ष अक्टूबर माह का पहला सप्ताह वन्य जीव के रूप में मनाया जाता है और एशियाई शेर केवल गुजरात के गिर जंगलों में पाए जाते हैं। ये पॉइंट याद कीजिएगा, इंपॉर्टेंट है। असम के जंगलों में हाथी तथा गैंडे पाए जाते हैं। यहाँ से भी एक प्रश्न अभी यूपीटीटी में आया था। और केरल और कर्नाटक में भी हाथी पाए जाते हैं। फिर यहाँ पे एक चित्र के माध्यम से आपको दिखाया गया है। आपका ये टॉपिक समाप्त होता है। देखिए ये बुक भी हमारी लगभग समाप्त हो गई। थोड़ा सा अभ्यास दिया है वो देख लेते हैं। सही कथन पे टिक लगाना है। रबड़ किस प्रकार के वनों का मुख्य वृक्ष है? तो रबड़ आपके सदाबहार वनों का वृक्ष है। उत्तर प्रदेश में किस प्रकार के वन पाए जाते हैं? तो उत्तर प्रदेश में आपके मानसूनी वन पाए जाते हैं, क्योंकि समय के साथ ही अपने सारे पत्ते गिरा देते हैं। मरुस्थलीय वन की वनस्पति कौन सी है? तो चीड़, सुंदरी, चंदन, कैक्टस। तो कैक्टस है क्योंकि कांटेदार वृक्ष ही आपके मरुस्थल में पाए जाते हैं। उत्तर प्रदेश में स्थित राष्ट्रीय उद्यान है तो वह है दुधवा राष्ट्रीय उद्यान आपका उत्तर प्रदेश में स्थित है। तो फ्रेंड्स आज ये बुक समाप्त हो गई। आपको कैसी लगी ये वीडियो एक बार हमें कमेंट करके जरूर बताएं। अगली वीडियो में आपसे बहुत जल्द मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।